भाग्य खुलने वाला है आपका। जी हाँ, ड्रीम्स अगर आप भगवान शिव से रिलेटेड देखते हैं तो इट मीन्स आपका भाग्य खुलने वाला है। जी हाँ, महाशिव पुराण में भी लिखा है कि लाखों में से किसी एक को lord shiva या shiv ling के दर्शन सपने में होते हैं। या तो एकदम से साक्षात दिखते हैं या उनका कुछ रूप दिखता है या शांत बैठे हुए दिखते हैं। अर्थात आप बहुत स्पेशल एंड यूनिक हैं, इसीलिए आपको भगवान शिव के दर्शन होते हैं और भगवान शिव की आप पर असीम कृपा है। और हो सकता है पिछले जन्म में आप lord shiva के डिवोटी रहे हों। यदि आप भगवान शिव को देखते हैं या भगवान शिवलिंग को देखते हैं तो इसका अर्थ ये है कि पिछले जन्म में जो कुछ काम या सोल पर्पस पूरा करना था वो पूरा हो नहीं पाया और इसीलिए आपने इस जन्म में आकर बार-बार आपको उनके ड्रीम आते हैं और कुछ ना कुछ संकेत आपको मिलते रहते हैं। चाहे आप किसी और रिलीजन में भी हैं तो भी आपको भगवान शिव के, भगवान का त्रिशूल, शिव भगवान का damroo, शिव भगवान का Chandra, उनके स्नेक्स या सांप दिखाई देते हैं या अर्धनारीश्वर रूप भी दिखाई देता है या मर्ज होता हुआ दिखाई देता है किसी भी फॉर्म में, तो समझिए आप पर भगवान शिव की असीम कृपा है। यानी कि आने वाले कष्ट, भय और विपत्तियों से बचाने का ये संकेत है यदि आपने सपने में भगवान शिव को देखा या भगवान शिवलिंग को देखा। अगर आप अर्धनारीश्वर देखना बार-बार दिखाई देता है आपको तो ये भी एक शुभ संकेत है। तो ये कभी भी मत सोचिए कि ये शुभ संकेत है कि अशुभ तो नहीं है, snake देख लिया या कुछ, आगे मैं बताती हूँ। देखिए, अगर आप भगवान शिव को देखते हैं, अर्धनारीश्वर रूप देखते हैं या शिवलिंग देखते हैं तो ये बिल्कुल ही शुभ संकेत है, क्योंकि ये यूनियन और रीयूनियन, पीस एंड लव का साइन है। आपका या तो यूनियन होगा, अगर आप twin flame journey की बात करें तो ट्विन से यूनियन होगा या रीयूनियन होने वाला है। पीस एंड लव में आप अपने आप को आने वाले हैं। स्पिरिचुअल जर्नी में आप चल रहे हैं तो भगवान शिव की असीम कृपा आप पर है। हो सकता है आप कुछ आ, आ, प्रवक्ता हों, कुछ बोलने में अच्छे हों, वक्ता हों, तो उसमें आपको फॉलोअर्स आपके बहुत ज़्यादा बढ़ जाने वाले हैं, आपको सुनने वाले बहुत हैं, क्योंकि आपके ऊपर शिव जी की असीम कृपा बरस रही है। इसका ये अर्थ है, ठीक है। और आप विजडम की ओर जितना मुड़े उतना अच्छा है। अगर आप ये सब भी नहीं करते हैं, आप कहेंगे हम तो सिंपल इंसान हैं, फिर भी हमें, हम तो जॉब गोअर हैं, है ना, तो आ, हमें ये सपने देखने का क्या मतलब है, ठीक है। अगर आप ट्विन जर्नी में भी नहीं हैं, आप कोई आ, कोई प्रवक्ता भी नहीं है, कोई भाषण नहीं देते, कोई भजन कीर्तन नहीं करते, फिर भी अगर आपको दिखते हैं और अदर रिलीजन के भी हैं, तो इसका अर्थ यही है कि पिछले जन्म में आप भगवान शिव के डिवोटी रहे, लेकिन वो पर्पस पूरा नहीं कर पाए, तो इस जन्म में आपको पूरा करना है। और एक तरह से गाइडेंस भी है कि अपने विजडम की ओर बढ़ें। नॉलेज तो बहुत सबके पास है, इवन गूगल के पास तो बहुत ही ज़्यादा है, तो आपके अंदर जो नॉलेज है उसी पर ही टिके ना रहें, इससे भी आगे जाएं, जिसे कहते हैं विजडम, ज्ञान, अंदरूनी ज्ञान, ठीक है। अब अगर आप damroo देखते हैं, ड्रम कहते हैं जैसे इंग्लिश में, तो ये नई ऊर्जा का प्रतीक है, न्यू अपॉर्चुनिटी का प्रतीक है, बैलेंस का प्रतीक है। तो अब आप देखिए कि न्यू अपॉर्चुनिटीज़ आपकी लाइफ में क्या आ रही हैं। देखिए अपॉर्चुनिटीज़ आती रहती हैं, आती रहती हैं, भगवान हमें बहुत कुछ देता है, हम बस देख नहीं पाते, ग्रैब नहीं कर पाते, और इसी वजह से हम कहते हैं हमारी किस्मत में कुछ है नहीं। तो इसीलिए अंदरूनी आंखें खोल कर रखें और जो भी अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं उसको ग्रैब करें और बैलेंस बनाए रखें। damroo की आवाज़ सुनते हैं अगर आप सपने में, तो इसका अर्थ यह है कि आपके जितने भी कष्ट हैं वो अब खत्म होने वाले हैं, इसीलिए कह रही हूँ भाग्य खुलने वाला है। हो सकता है आपको जल्द ही कोई गुड न्यूज़ मिलने वाली हो यदि आप damroo देखते हैं या उसकी आवाज़ सुनते हैं। त्रिशूल देखते हैं तो भूत, भविष्य और वर्तमान का प्रतीक है। अत्यंत शुभ स्वप्न है ये। जल्द ही सौभाग्य की प्राप्ति आपको होने वाली है। कभी भी अपने आप को इस तरह से डीमोरलाइज मत कीजिए कि मेरी लाइफ में कुछ नहीं है या शादी नहीं हुई या बच्चे नहीं हुए। ये सब कुछ आपके Past Life के कर्म के कारण होता है। इसीलिए अपने आप को, अपने एंसेस्टर्स को, भगवान को कभी भी कर्स ना करें, क्योंकि आप जो हैं वो बिल्कुल सही हैं। आज जो आपके पास है वो आपके कर्म के अकॉर्डिंग है। इसीलिए भगवान शंकर यही कहते हैं कि अगर आपने मेरा त्रिशूल देखा है तो आपकी ये उन्नति का प्रतीक है। भगवान शिव तीनों ही स्टेजेस से ऊपर उठे हुए हैं। अगर आप चारों ओर समस्याओं से घिरे हुए हैं इस समय में और आप त्रिशूल देखते हैं तो ये ड्रीम आपकी अवेकनिंग का प्रतीक है। इसीलिए बी अवेयर। यही तो बात है, जब शिव तत्व की बात आती है तो शिव तत्व can absorb all the negativities of the world. This is the significance of Lord Shiva drinking poison. यही तो उन्होंने अपनी दूसरों की, सारे जग की समस्याओं को अपने कंठ में धारण कर लिया, लेकिन खुद को भी नुकसान नहीं होने दिया। यही तो है, अगर आप twin flame journey में हैं तो भगवान शिव को इस तरह से भी समझे। नेगेटिविटी आपने सारी ले ली लेकिन आप पर असर नहीं करनी चाहिए। ये चीज़ आपको भगवान शिव सिखाते हैं।
Chandra देखते हैं तो ये बुद्धिमत्ता और इमोशन का प्रतीक है। आप कितने बुद्धिमान हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप कितने ज़्यादा इमोशनल हैं इस चीज़ को आपको कंट्रोल करना पड़ेगा। इट मीन्स आपकी बौद्धिक क्षमता बढ़ रही है। अगर आप चंद्रमा को देखते हैं, भगवान शिव के सिर पर, मस्तक पर लगे हुए Chandra को देखते हैं, तब लाइफ में जॉब, स्टडीज़ या बिजनेस से रिलेटेड कोई भी न्यू डिसीजन आप लेने वाले हैं तो भगवान Chandra के दर्शन होते हैं, यानी कि भगवान शिव के मस्तक पर जो Chandra है उस तरह का तस्वीर विजुअलाइज होता है आपको ड्रीम में। तो इसका मतलब कि आपको फाइनेंशियली और इमोशनली कुछ गेन होने वाला है, कुछ प्राप्त होने वाला है। और यदि आप snake को देखते हैं, इट मीन्स अगर आप Karmic या टॉक्सिक या बैड रिलेशनशिप में फंसे हुए हैं तो आपको उस रिलेशनशिप से दूर चले जाना चाहिए, ये संकेत है। यदि सपने में सांप या स्नेक्स देखते हैं भगवान शिव के, या भगवान शिव की आपने मूर्ति देखी और चारों तरफ सांप चलते देख रहे हैं, या कई मुंह के सांप देख रहे हैं, ये इस और भी डिस्क्रिप्शन में आ सकता है, अभी मैं सिर्फ इतना ही बताऊंगी। या काले सांप देख रहे हैं, पीले देख रहे हैं, हरे देख रहे हैं, इन सब का अलग अलग मीनिंग है। लेकिन भगवान शिव देख रहे हैं, स्नेक्स देख रहे हैं, तो फिर इसका मतलब यह है कि अच्छे रिलेशनशिप में अगर आप हैं तो आपके अंदर जो सैडनेस, इनसिक्योरिटीज़, इनडिसाइसिवनेस और कोडिपेंडेंसी है तो उस पर आपको वर्कआउट करना चाहिए, क्योंकि इतनी नेगेटिविटीज़ के साथ तो इंसान जिंदा तो रह सकता है बट जी नहीं सकता। इसीलिए निर्गुण कहा जाता है भगवान शिव को कि one who is without form, and निराकार कहा जाता है कि हैज़ ही हैज़ नो शेप। और पार ब्रह्म मतलब सुप्रीम ट्रांसेंडेंटल कॉन्शियसनेस। तो इसीलिए किसी भी चीज़ के लिए प्रूफ ना मांगे, जस्ट बिलीव इन दिस कि आपके सपने आपको आपका भाग्य खोलने की ओर अग्रसर कर रहे हैं, आपको गाइड कर रहे हैं, आपके विजडम की ओर लेकर जाना चाह रहे हैं, आपको नई न्यू अपॉर्चुनिटीज़, नया जीवन देना चाह रहे हैं। तो उसका स्वागत करें, प्रूफ ना मांगे, जस्ट बिलीव करें। Thank you.